हेलो फ्रेंड्स, मैं Chandra Jyoti Mindhypnottism channel Haryana से। फ्रेंड्स, मेरे पास रिक्वेस्ट आई है कि मैं वीडियो बनाऊं कि जो हस्बैंड अपनी वाइफ पे हाथ उठाते हैं। रिक्वेस्ट तो आई भी है और साथ ही पर्सनली मैं बहुत सारे ऐसे केसेस देख रही हूँ जहाँ पे जो औरत है वो एक्सप्लॉयट होती जा रही है। ये मैं किसी अनपढ़ गवार या किसी रिक्शा वाले या किसी मज़दूर की बात नहीं कर रही हूँ, ये हमारे आपके जैसे फैमिली के ही लोग हैं जो कि बहुत सभ्य माने जाते हैं, जो कि सोशली लाइफ में बहुत सभ्य माने जाते हैं, लेकिन अगर उनको इंटरनल देखा जाए तो वो अपनी वाइफ के साथ मारपीट करते हैं। मैंने पर्सनली भी बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं। तो इसके पीछे मानसिकता क्या होती है उन लोगों की? वो लोग जो है इमोशनली बिल्कुल भी स्ट्रांग नहीं हैं, वो कहीं से भी स्ट्रांग है ही नहीं, लेकिन वो जताने की कोशिश करते हैं कि अपनी, अपना गुस्सा दिखा के, मारपीट करके, अपने से कमज़ोर पे हाथ उठा के वो अपने आप को स्ट्रांग दिखाने की कोशिश करते हैं। ये उनकी ईगो है या उनकी अपनी गलतियां हैं जिनको हाइड करने के लिए वो मारपीट करते हैं। ये उनकी बीमार मानसिकता है कि हम किसी से अगर हम अपनी बात मनवाना चाहते हैं या उसको अपने आप को ऊंचा दिखाना चाहते हैं तो उसके साथ मारपीट करें। स्ट्रॉन्ग इंसान तो वो है जो दूसरों को रिस्पेक्ट करता है, खासकर अपने से कमज़ोर को। लेकिन अपनी वाइफ को कंट्रोल करना, मारपीट करना, उसको अब्यूज़ करना, दूसरों के सामने उसको इंसल्ट करना, अगर वो सक्सेसफुल हो रही है तो उससे जेलस फील करना और उसकी हर छोटी-छोटी चीज़ों को कंट्रोल करना। मैंने बहुत सारी लेडीज़ ऐसी देखी हैं जो कि अपनी आपसे मार्केट तक नहीं जा सकती हैं। उनको ये लगता है कि उनको अपने हस्बैंड को आ, बताना पड़ेगा कि वो क्यों गई हैं। अगर वो लेट हो गई हैं तो उनको घर जाके डांट खानी पड़ेगी या मार खानी पड़ेगी। कैसे रह रहे हैं लोग, मेरी समझ में नहीं आता। और ये सच में वो पढ़े लिखे सभ्य लोग हैं जो अपनी वाइफ के सामने इस, इस तरह का बिहेव करते हैं, समाज में दिखाने के लिए कुछ और और अपने घर में कुछ और। और जो वाइफ है वो क्यों सहती रहती है? वो कहती है कि मैं अपने हस्बैंड से बहुत प्यार करती हूँ, वो उसको बार-बार मौका देती रहती है। हाँ, मैं भी इसी चीज़ में विश्वास रखती हूँ कि परिवार को बनाए रखना चाहिए हमेशा। छोटे-मोटे लड़ाई झगड़े तो सभी घरों में होते हैं, लेकिन अगर आपके घर में ये सर्कल, ये साइकिल बार-बार रिपीट हो रहा है कि आपके साथ मारपीट हो रही है, फिर आपसे माफ़ी मांगी जा रही है, लाड प्यार जताया जा रहा है और फिर थोड़े दिनों बाद फिर वही मारपीट, तो आपको भी सावधान होने की ज़रूरत है। इससे देखिए बच्चों पे तो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव असर आता है। अगर घर में इस तरह का माहौल है तो लाइफ टाइम के लिए वो बच्चे मानसिक परेशानी से सफ़र करते हैं। या तो वो भी ऐसे ही बनते हैं, उनको भी लगता है कि फ़ीमेल्स को ऐसे हैंडल करना चाहिए कि उन्होंने अपने फादर को देखा है, क्योंकि आदमियों को यही लगता है कि औरतों को मारपीट करके अच्छे से रखा जा सकता है, अच्छे से हैंडल किया जा सकता है। तो या तो उनकी मानसिकता ऐसी हो जाती है या वो बिल्कुल दब्बू हो जाते हैं।
और बच्चे अंदर ही अंदर बहुत अजीब महसूस करते हैं, बहुत हेल्पलेस महसूस करते हैं। मैंने देखा है कि ऐसे घरों के बच्चे जो है छोटी उम्र में भाग जाते हैं या किसी नशे की लत में पड़ जाते हैं, गलत संगत में चले जाते हैं। पेरेंट्स को लगता है हम बच्चों को तो कुछ कह ही नहीं रहे हैं, बच्चों को तो इन्वॉल्व कर नहीं रहे इस चीज़ में, लेकिन इनडायरेक्टली बच्चों के ऊपर उस चीज़ का बहुत असर पड़ता है। अगर आपकी फैमिली का एनवायरनमेंट हेल्दी है तो आप समाज को अच्छे नागरिक देंगे, अच्छे बच्चे देंगे। लेकिन आपके घर का ही माहौल अगर ऐसा है, अगर वो इस तरह की हरकतें अपने घर में देख रहे हैं तो ना ही तो वो पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करेंगे कभी। और आपको क्या लगता है कहीं बुढ़ापे में जाके आपको वो रिस्पेक्ट देंगे, आपकी केयर करेंगे? मुझे तो ऐसा नहीं लगता कि जैसे संस्कार आप उनमें डालेंगे वैसे ही कल को आपको मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हमारे लिए ज़रूरी होती है हमारे बच्चों को दिए गए संस्कार, उनकी की हुई परवरिश, तभी वो एक अच्छे नागरिक बनेंगे, चाहे वो डॉक्टर बने, चाहे इंजीनियर बने, वकील बने, बिजनेसमैन बने। लेकिन अगर वो अच्छे इंसान होंगे तो हर कैरियर उनका सक्सेसफुल होगा। इसलिए अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए हमें घर में शांति बनाए रखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेल्स को मैंने देखा, उनको ये लगता है कि अगर हम मारपीट करके या गाली गलौज करके या गुस्सा करके फीमेल्स के साथ में रहते हैं तो वो दबी हुई रहती हैं, वो अपनी मनमर्ज़ी नहीं करती और वो इस चीज़ को अपनी इज़्ज़त समझते हैं। लेकिन उनकी ये सोच बिल्कुल गलत होती है। वो फीमेल के पास ऑप्शन नहीं होता है कि वो कहीं चली जाए। फीमेल के साथ प्रॉब्लम यही, मैंने जैसे बहुत लोगों से बात करके देखी है कि अगर तुम इतना ज़्यादा बर्दाश्त कर रही हो तो घर को छोड़ क्यों नहीं देती हो, तुम पढ़ी लिखी हो, सब कुछ कर सकती हो। तो पहला तो ड्रामेटिक जवाब होता है कि मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ, और उसको ये भी लगता है कि वो गुस्से में ऐसा कर देता है, प्यार तो वो वो भी मुझसे बहुत करता है। चलिए ठीक है, अच्छी बात है। हमारी पहली कोशिश तो ये होनी चाहिए कि किसी का भी घर ना टूटे। फिर वो कहते हैं कि अगर मैं छोड़ के भी चले जाती हूँ तो मैं क्या करूँगी, मैं तो उसके बिना रह ही नहीं सकती, मेरी कौन हेल्प करेगा। देखिए, अगर घर में छोटे मोटे झगड़े हैं और कभी कभार ऐसा हो जाता तो ये नेचुरली हमारी इंडियन फैमिलीज़ में चीज़ नेचुरली है, वैसे होना तो ये भी नहीं चाहिए। लेकिन अगर आपके घर में यही साइकिल बार बार रिपीट हो रहा है तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है। ऐसा मत सोचिए कि आपकी हेल्प कोई नहीं करेगा। आपकी हेल्प के लिए पुलिस है, बहुत सारे एन जी ओज़ हैं, आपकी फैमिली है, आपकी फ्रेंड्स हैं। जब आप उनकी हेल्प लेने की कोशिश करेंगे तभी तो आपको हेल्प मिलेगी। और चलिए, आप सोचते हैं कि हमें किसी की हेल्प लेनी ही नहीं है, तो कम से कम इतना तो सीख जाइए कि उस उठे हुए हाथ को रोकना कैसे है।
क्योंकि शायद हम लोग भूल जाते हैं कि हम ही दुर्गा और चंडी का रूप हैं। इसलिए अगर हमारे साथ कुछ ऐसा अप्राकृतिक हो रहा है, अमानवीय हो रहा है तो हमें वो बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। प्यार से समझाने की, प्यार से रहने की कोशिश करनी चाहिए। अगर फिर भी कोई इंसान नहीं मानता है तो हमारी फैमिली है, फ्रेंड्स हैं, पुलिस हैं, इनकी हेल्प हमें ले लेनी चाहिए। और अगर सिचुएशन बहुत ही वर्स्ट हो जाती है तो उस केस में आप सोच सकते हैं कि आपको ऐसी कई नाजुक जगह चोट भी लग सकती है, आपके सिर में चोट लग सकती है, आपकी इवन की मृत्यु भी हो सकती है। मैंने ऐसे केसेस भी सुने हैं बहुत सारे कि वाइफ और हस्बैंड में झगड़ा हुआ तो हस्बैंड को इतना गुस्सा है कि उसने सिर में उठा के डंडा मार दिया या उसको दीवार से पटक के मारा या चक्कू मार दिया। आप लोग भी आए दिन न्यूज़पेपर्स में पढ़ते होंगे तो उसमें गलती क्या रहती है? मेरे हिसाब से फीमेल्स की रहती है कि वो शुरू से ही बर्दाश्त करती जाती हैं। हमारे ऊपर अत्याचार कब होता है? जब हम उसको बर्दाश्त करने की आदत डाल लेते हैं। इसलिए कि हमें प्यार है, उसको भी प्यार है। देखिए, अगर किसी को प्यार होगा ना तो वो किसी को हर्ट नहीं कर सकता, ये बात पक्की है। हाँ, कभी कभार गुस्से में गलती हो जाती है, लेकिन मैं फिर कहूँगी अगर आपके साथ ये साइकिल रिपीट हो रहा है तो आपको बहुत ही सावधान होने की ज़रूरत है। इसका असर आपके ऊपर तो हो ही रहा है, साथ साथ आपके बच्चों पे भी हो रहा है। तो आप कम से कम सोच समझ के कुछ स्टेप लीजिए। और ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, आप नहीं चाहते कि आपके घर से बाहर बात जाए, तो आप कम से कम अपने आप को प्रोटेक्ट करना तो आपको सीखना ही पड़ेगा। मेरा आज का वीडियो इसी बारे में था। अगर आप मुझसे किसी तरह की हेल्प चाहते हैं तो आप मेरे मैसेंजर पे मुझे इनबॉक्स कर सकते हैं। Thank you.